आओ गाएं सब हिल मिल ये है नवसा छे में दिल दिल गगं में वोती जैसे तारों की जिल मिल ये है नवसा छे में दिल कि नमस्कार साथियो और सब ठीक है कुशल मंगल तो आज के लिए तैयार हो अरे वाँ बहुत अची बात है तो सबसे पहले आज का विचार समाज जक्ती से उपर है और राष्ट समाज से बढ़कर है भाई वाँ शवीता जी हमारे साथ ये तो बहुत ही संवेदन शील और जिम्मेदार नागरी के हैं भाईया जी ये संवेदन शील के हुए जरा अच्छे से समझा दो क्यों सवीता तुम समझाओगी क्या है नहीं हाँ क्यों नहीं ये तो आप सबी लोग जानते हैं कि हम सब एक समाज मे रहते हैं चाहे वो गाव हो या शहर सबसे पहले हमारा घर होता है फिर पासपण या महला फिर नगर या प्रांत फिर होता है प्रदेश और सब प्रदेशों को मिलाकर बनता है हमारा देश या राश्ट्र वो तो हुआ दिदी मैं वही तो समझा रही हूँ कि हर स्तर पर जो महतुपून है वो है हमारी इकाई छोटी से छोटी इकाई और वो है व्यक्ती एक व्यक्ती, दो व्यक्ती, चार, छे, दस, सो, हजार लाग आगे संख्या कितनी भी बढ़ाती जो और इन सब लोग बागों के समूझ से मिलकर बनता है हमारा समाज तो दो चीजे निकल कर आती है बताओ क्या-क्या व्यक्ती और समाज बहुत ही अच्छी बात कहीं संकाल देखो साथियो दोनों ही स्तरों पर हम लोगों में आपसी समझ जरूर होनी चाहिए यानि एक व्यक्ती दूसरे के साथ कैसा व्यभार करे जिससे आपसी प्रेम बढ़े और हमारे पूरे समाज की उन्नती हो इसको कहेंगे व्यक्तिकत समवेदना और एक समाज दूसरे समाज के साथ कैसा वैभार करे ताकि आपस में सत्भाव ना बढ़े और एक दूसरे के प्रती प्रेम और आदर का भाव इसको कहेंगे समाजिक समवेदना अरे रामजी भला करें मनीश भाया यह कुंसी नहीं बात वहीं बात हुए यह तो वहीं भाती कि डालोगे इञ़त खाओगे चीछ अरे काकी तुम तो बड़ा ग्रम घ्रम खावे हो बात तो बिल्कुल ठीक काहें वह तुम और कम से कम बात चीट को आगे तो बढ़ने दिया क अरी राम जी भला करें चल मैं तो चूपूं सांती रख जेरा हां मनीश भया कहो अब क्या कहते हो बड़ी मोटी सी बात है काकी देखो साथियो हमें दूसरों के साथ वैसा ही विवहार करना चाहिए जैसा विवहार हम अपने साथ करवाना चाहते हैं यू बात तो है के हार काका इससे पहले कि दूसरे लोग हमारी बात सुने हमें भी उनकी बात सुननी चाहिए हमें उनकी मन की स्थिति को जानना चाहिए कि वह हमारी बात सुनने के लिए तयार है या नहीं है या कोई परेशानी या उल्जन तो नहीं है जो उन्हें हमारी बात सुनने के लिए मज सुन ही नहीं बाते हैं तो काकी इसका मतलब यह हुआ कि हमें अगले की भावना का ध्यान करके फिर सो समझ कर ही बोलना चाहिए हाँ दीदी मैंने कली पड़ा था पहले तोलो फिर बोलो इसी बात पर मुझे रहीम का एक दोहा याद आया तो सुनो रहीमन रहीमन जिव्या बावरी कह गई सुरग पताग आप कह भीतर भई और जूति खाए कपाग यानि हमें किसी भी व्यक्ति को कोई भी अनरगल या अंटशंट बात नहीं कहनी चाहिए जिससे उसे कश्ट हो या दुख पहुचे क्योंकि जवान की क्या वो तो कहकर अंदर चली जाएगि और बात में जलील हम यह को हना पर रहा हमाती लिकन आप तो हम सभी यह बात भली बात की समझ चुके हैं कि हम एक वहा रसदी सत्ति खाए हो अरे रामजी भला करें मनीश भीय तुमारा तकी बात तो हमेशे ही कड़वी हुआ करें है सत्य कठोर तो होता है का कि क्यों लेकिन शास्त्रों में कहा है सत्तम भुयाद प्रियम भुयाद जानी सत्य बोलो और प्रियव बोलो अब उधारन के लिए ले लो जैसे कोई अंधा विक्ती है या कोई लाकार है तो कोई जcation कि हम उसे अंधा कह कर पूकार अधर के साथ सूरदार जी कह भी भूला सकते हैं कि नई कि यह तो है एक तो बिचारा नेतरहिंता और दूसरे उसे बार-बार अंधा-ंदा कहकर उसके दुखती रख को छेड़ना कितने बुरी बात है सभीता वितिया हमें तो अब तुमें बात बता देओ अब कछू काम की बात भी होएगी है कोयल की कुहु कुहु ही होती रहेगी रामु काका एक तरह से बात बिल्कुल ठीक भी है क्योंकि हम सभी लोग बातें बहुत करते हैं और जबकि होना यह चाहिए कि बातें कम और काम ज्यादा मनीश ची हम लोग व्यक्तिकत संवेदना की बात कर रहे थे व्यक्तिकत संवेदना का दारा बहुत बड़ा है यह केवल आपस में बोल चालता की सिमित नहीं है हमें प्रिये तो बोलना ही चाहिए लेकिन साथ में ऐसा कोई काम नहीं करना चाहिए जिससे दूसरों का अहित हो कष्ट हो क्या उन्हें कोई दुख पहुत हो मनीश भीया यह बात कुछ समझ नहीं आई कोई उधारन दे कर समझाओ हाँ हाँ क्यों नहीं अब मालो जैसे तुमारे घर में कोई उत्सा हो किसी का जनम दिन हो या शादी हो तो आप खूब मज़े से नाचो गाओ खाओ पीओ खेलो कुदो और बच्चे ची बातें करो लेकिन ये कोई ज़रूरी नहीं है कि अपने लौड स्पीकर को इतनी तेज चलाओ कि आपके प्रौसी परिशान हो और उनके खानों के परदे फट जाएं जिन बच्चों की परिक्षा चल रही हो भारी शोर होने पर उन पर क्या बीटती होगी और छोटे छोटे बच्चे जो शोर सहनी नहीं कर पाते उनके तो कैसे मुसीबत आती होगी अरे राम जी भला करें रामु काका इस शोरगूर से तो बड़े बुडे और विमारों पर तो मुसीबत ही आ जावे है तो आप समझे यही बात आती है व्यक्ति का तोर समाजिक समवेदनाशी यानि आप अपने घर की नाली का पानी यानि नहाने दोने का और रसोई का गंदा पानी इस तरह निकालें कि रास्ते में कोई कीज खाचा पैदा ना हो जाए या फिर पडोसी के घर की जड़ों में सीलेन या बद्बुना पैदा कर दे मनीज भाईया यू बात तो सही है कभी कभी घर की छत और परनालें ते क्या है आपस में आज पडोसी की लट बच जाएं तो भाईया हमें यूज चीज को ज्यान रखनों चाहिए कि भाईया काउ हमारे काम से काउ पडोसी को कई आज पास के रहने वाले को कच्व काम पना दिखाड रहो हो यूज हो चाहिए भाईया मेरे पडोस में तो डोड़ आंगरों के पीछे अक्तर लड़ाई होती रहती है बही कभी तो पन्ना की भैस है ना वो गैंदा के आंगन में चली जाए प्रोड़ाई कोबर करते हैं और का का कभी गयंदा की फखिरिया ओक पन्ना के आंगर में जाओ जागे जाए दरी नहीं करते और भाईयन भी रोड़े तो मावारत तो तुम सभी कैसे शहतर के हो समझाती क्यों नहों पन्ना और गयंदा की घरवालों को अरे कौन पन्ना ले बिद कभी तो अगर आईगी अगलों भीया अगर आप लोग ऐसे ही शहतर होगे तो उनको तो बढ़ा हवा मिलेगा और लड़ा शिगरा करने का बिलकुल ठीक बात है आप सभी जानते हो महात्मा गांधी ने कहा था कि अन्याय करना ही नहीं अन्याय सेना भी पाप है और आपको मालूम है पाप क्या होता है देखो दिन बर के हले गुले से शोर शराबे से मन के अंदर जो जुझलाहट पैदा होती है जो तनाव पैदा होत है अब सुभा सुभा ही घर में कलेश हो जाए तो दिन भर दिमाग में तनाव एक अजीव किसम का खेचाव और धुंजलाट रहती है यही बाप है अब यही तो परिशानी है कि उन्हें समझाए कौन आखिर कौन बांधे बिल्ली के गले में घंटी सभी तुचुहे बनका रहते हैं यही बात की तो सगनी बीमारी है कि हम घूंगे धहरे बनके अर अन्याय सहते रहते हैं अर्याते क्या होगे जो गलती कर रहा है ना और गलत काम कर रहा है भाया उसे और बढ़ावा मिल जाए वही बादर दू कुलिए अरे काका राम जी भला करे तुमार यो भी कोई बात हुई भला काले को काला और सफेद को सफेद कहने की हिमत हर जिम्मेदार नागरिक की होनी चाहिए और गलत काम के खिलाफ अवाज उठाने की हिमत भी समाज को अपने अंदर पैदा करनी होगी बेशक भाया नहीं तो होगा ये के जेव कतरा तो सर्यावनों की जेव काटते रंगे और ताकात पर मुझकंडा है ना धिगा मत्ती थे थारी जनता परिशान करते रंगे और मैं बता हूं सबसे पहले मिलके ना हम सब सुबोद के उपड़ोस में को समझाएंगे उन्हें लड़ने जगड़ने से रोके आपने महले में यह जो शोर पर दूसरन हो रहा है इसे रोकना है सबसे पहले देखो जी सबस्ते सीजग्राम तो तो लो भाईयो या काम को डालते हैं हां जी काका आपने तो मेरे मन की बात ही कह दी यह तरवाला के लाश फिरो पेगा कौन सा खेल वही रुमाल जपटने का लेकिन एक बात है तुमारे इस खेल के शुरू होने से पहले हम सभी लोग आज ये प्रितिग्या करेंगे कि हम समाज की सारी बुराईयों को दूर कर देंगे नहीं जाओ कि आडिया है यह थी तौर अ कि आड़ आव अगैगा नों तर्थ यारा तक शेर, चाहिए थी आड़ वा आट नों, जाडेंव थी आड़ा आटा, आट, था यारा खेल आफ शेर, यारा आए रहा खेल, आट, लोगी स्टीश तरह दो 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 भॉष क्षिश आप माई आप क्षिश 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 हुग हुग. कर्षै रहा हुग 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 बोग् ... आपके जोगाराा, टो कया जोखिट मोरिया, आपके जा-पारा नम्मार को जाम को ते नम्मार को विद ए रिदाफ रिदा में रिदाफ़ इदारी आप रिदारी एक बारी पिदारी एक बारी ऑारी एक लिदारी निन् हाँ तो साथियों हम सभी ने देखा जुमाल जपटने का ज्यान प्रद खेल सबसे पहली बात ये है कि हम कुड़ा कच्रा इदर उदर नहीं फैलने देंगे ना तो गंदगी फैलाएंगे और ना ही किसी व्यक्ति को ऐसा करने देंगे और दूसरी बात धूम्रपान और शराब की बुरियाते हमारे समाज को खोकला कर रही है हम इने जड़ से उखाड फेकेंगे पर भईया हम ये कैसे करेंगे जिनको पीने की आज़ात है वो बदा क्या मानेंगे और ये काम इतना असान नहीं है कि धूम्रपान करने वाले वो आपने कहा और वो एक बार में मान गए इसके लिए हम सभी को पूरे समाज में जागरुकता लानी पड़ेगी लोगों को धूम्रपान से होने वाली बिमारियां जैसे रक्त चाप, कैंसर इन सभी आजी के बारे में विस्तार पूबक समझाना पड़ेगा पूरे समाज को शिक्षित करना पड़ेगा मनीज भाहिया, क्यों न हम नशा और ये सराप को छोड़ने वाला एक नाटक करें मतलब कि जिसमें सब लोगों को प्रेरिस्ट किया जाए नशा छोड़ने के लिए इसमें हम उसके उपाय भी बता सकते हैं और उसके होने वाले लुक्सान भी बता सकते हैं अरे वासंकल ये तो बहुती बढ़िया तुझाव है इस तरह का एक नाटक हम लोग अवश्य खेलेंगे अपने अच्छे कामों से सद भाव सदा है लाए हम भूप गरीबी बीमारी को देश से मार बगाए हम आपस में मीजुके रहे संबंग बरेतने हिल आपस में मीजुके रहे संबंग बरेतने हिल ये है नाव का चर्मे ऐसा कोई काम नहो जिसके कारण दुख पहुँचे फिर्ट समाज को थेश लगे मन मुटाब सल भली मते अजिकार और कर्सक्यों का संस्दनना हो बेनी यह है नौशा चर्मेती यह है नौशा चर्मेती हां क्या आप जानते हो यह मामूली से लगने वाले खेलके आपको कितने फायदे होंगे भाईया सबते बड़ा फायदा तो यू होएगो कि सबकी सुस्ती दूर है जाएगी और और या भाग दौड में मनिश भाईया सबकी कसरत भी है जाएगी और तूर आमुका कहा तब लोग हतेंगे खिल खिलाया खुछ भी होगा अचा और क्या लाभ मोंगा सबंकर बता सकते ऊंitel सब्सक्राइब हो थेगको पी circuits ऑनकार जिसने का है क्या कि धुनसीद्रों में एक ही प्लड हो कर तोकर खेलने की भावना आएगी शाबाश तंकाल किसी को तो अंग्रेजी में कहते हैं टीम स्प्रेट भाई बहुत अच्छे हाँ देखो साथियो खेल कोई भी हो उनसे हमें शारिरिक और मांसिक उस्सहा प्राप्त होता है प्रसन्यता होती है और हमें जीवन में आगे में ऐसी होड चल रही है आप सबी तो जानों कि शादी ब्या के दिन चल रहे हैं अब तो भी है ऐसी पैज बढ़ जावे है कि जिसके छोरा की शादी हो वो तो बोलेगा जी हमारी बढ़ाद होगी 200 लोगों की और उसको देखकर बोलेगा तीसरा की हमारी ब्राद तो 300 तक तो ठीक है लेकिन फालतु की तड़क भड़क और फिजूल खर्ची बेकार की बाते हैं अरे दीदी ये कैसे होवेगा ये तो बड़ा मुश्किल काम है जानो हो अगर किसी से ये कहूं ना की अरे साधी में इतनी तड़क भड़क मत करें तो पता है क्या बोले है बोले ह अरे तेरे काहे सर में दर्द हो रहा है आखिर जो कुछ भी खर्चा वर्चा होवेगा वो तो मेरा होवेगा ना तो फिर तू क्यों टांगडा आ रहे हैं बीच में ऐसे हिमत नहीं हारते संजला पहले सिद्धान्त रूप में उसे स्विकार तो करो कि वो एक गलत काम है भाई यह निश्चे कर ही सकते हैं कि हम अपनी शादी ब्या में साध़ी अपनाएंगे ना तो दहेज लेंगे और ना देंगे मनीश भीया हम आपकी इस बात का समर्थन करते हैं और यह तो दहेज प्रता है ना इसके विरोध की भी प्रतिक्या करते हैं अभी शादी तो आने तो अभी तो दिल्वी बहुत दूर है देखा शादी केंजल भी पड़ी है हमने अक्सर देखा है कि गाउं में कुछ ऐसी कूप्रताय भी है जो गाउंवालों को हमेशा के लिए करजदार बना डालती है यो बात तो आप एकडम ठीक कहो हो आप सभी तो जवाली राम को जानो हो भी या उसने तो अपनी चाची की तेरवी पर पूरे गाउं को बुलाया और पूरे साथ मन आटे के माल पुआ बनाए और भी या दूसरे खर्चे रहे अलग अब तुम ही बताओ काकी ऐसी सूखी शेकी बगारने से आखिर क्या लाग आप करजा सर पर लेकर बड़े बड़े भोज कराओ और उससे क्या मिलेगा उम्र भर करजा ही पटाते रहोगे और भी या अपना प्रोस्ता वो भजल आले न उसने तो हर्दी कर दी अपनी नाती के मुंदन पर पूरे साथ मेल की मिठाई करी और भी या राम जी जूट नाम विलाए पूरे छे सो लोगों को दावत दी है उसने अपनी हैस्यस से बाहर जाकर जो खर्च कर डालते हैं उन्हें तो पीछे पस्ता नहीं पड़ता है कभी कभी तो बाप का लिया हुआ कर उनके मर जाने पर उनके बेटे और पोतों तक को चुकाना पड़ता है बिल्कुल ठीका तो साथियो अब थोड़ी ही दिर बाद हम दे कर डालती है कि यहीं पड़ता कि रचानने पर उनके मर जो में दिर भड़ता है कि बैभ पड़ता है मत लाइचो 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 लाइ चैने नीं है। और प्रख्च कितने लिगकर दोखेज जाट,, बारे साथूजी के बारी राजिलीचा, मारा थुस्टा ती तो फैजए घट्ठा राजिलीचा, मारा थुस्टा की तो फैजए गट्ठा राजिलीचा, ओ लाठो ने गोरी धा, जोला ने जियोता.. मन चल इतु है, दो की घुजू नगे माले इन भीने मन चल इत लह घंस जोगा दिया मन चल इतु है, जो दिनी थे आफ़ मुझतु है अन्हें बेज़े प्रचध करना देनिहन हमें ऊसी छी का देसी ढना कुछताया, त sentiments है. हम्होंन थानस थानने थानना कुछताया, UNẤरा छुकताया ते भीकॉताया, क्या व्होंन थानस बौीशताया.. UKRA क− Mooह सब्सक्रना धीनिहना.. मारो तेरियो पिता मारो तेरियो पिता मारो तेरियो पिता मारो तेरियो पिता कि भागवान मैं तेरे तो कह रहे था तो वोट गालन खात नहीं जागी कि अजी मुझे तो अभी घर के धेरों काम है मैं कहां जाओंगी वोट डालने अभी मैं बस राइम ना आए दिखे कामने तुम्हार लट्थे अर्चाल उड़ा वोट डालने वाकाम वोट जरूरी से अ अच्छा यो बात है लो घर का काम तुम कर तो मैं वोट डालने जाती हूं और अपने समझाना तो बेकार था है अजी मुझे एक बार बता दो कि तुम खाना कब खाओंगे कि खाले तुड़ा बैटके मैं तुजा रहा बोट गालन उनसा बाइए अरे काहे दिमाग खागे म मैं ना जाओं वो डालने अरे घर में भी मुझे धेरो काम है अच्छा तुमुझे ये बता कि अगर मैंने वोट ना डाली तो क्या हो जावेगा क्यों यह देख सुन सुरू यह पानी के वार तो पूंद भूंद से पानी का मठका बढ़ जा घरा बढ़ जा तो एक बूंद मानने पस भी कहा जाना मैं तो नजगरीज में तो कैसे बढ़ सके मठका मता बढ़ सके उसी तरह से वोट का हिसाब है एक एक वोट से पूरे राष्ट का पूरे समाज का पूर सत्ता बने है जिससे हमारा देश चला है ठीक है तो यह वोट जो है बहुत ही ज्यादा जलूरी अच्छा तो मैं जिसको चाहूं उसको वोट डाल सकती हूं और नहीं जो क्या जिसको मर्जी वोट गेरो इसमें कोई जोर्देबर दस्ती थोड़ी चला है और एक चीज और मान ले तम ने अपने वोट का प्रयोग नो करा तम सच्छा हम के करेंगे एक आदमी के वोट से के रास्कावी बंटा धार होगा इतना जरूरी है यूँ हाँ अब सोचो मतना चल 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 और समी का ध्यान रखना भी जरूरी है हाँ इसलिए खेल खतम पैता ख़जम नो तो दोरने करते हैं पेश एक कर एक जी तुझे ये रोजी पक जरते हैं फीरे बदर्म में होती घर थे तारों की दिनी ये हैं नो शाख मती ये हैं नो शाख मती झाल